नमस्कार, मैं हूं शुभम शंखधर, आप देख रहे हैं Money9. समय हो गया है आपके पसंदीदा साप्ताहिक कार्यक्रम Economicom का। अर्थात की नई किश्त लेकर मेरे साथ स्टूडियो में Money9 के एडिटर anshuman tiwari जी जुड़ गए हैं। सर, बहुत स्वागत है आपका। अंशुमान जी से चर्चा शुरू करें उससे पहले आपको बताएं कि आज Economicom में खास क्या होगा। सबसे पहले चर्चा होगी अर्थात की, इसके बाद आपके सवालों के जवाब, इनकम की बात, किस्सों के सिक्के की झलक और चलते चलते अंशुमान जी बताएंगे एक खास किताब के बारे में जो उन्होंने या तो अभी अभी पढ़ के खत्म की है या वो पढ़ रहे हैं, जिसको वो बताना चाहते हैं कि आप भी पढ़ें और हम भी पढ़ें। अब चलिए, बड़ा मुद्दा इस बार अर्थात का विषय क्या है, हर बार की तरह बड़ा रोचक है, बड़ा अनोखा है। इस बार का अर्थात आपकी कुछ मान्यताओं को तर्क देगा, तथ्य देगा। मसलन हम मानते हैं कि महंगाई बढ़ती है तो खपत सिकुड़ती है, महंगाई बढ़ती है तो मांग घटती है। महंगाई अब पूरे देश में पिछले लंबे समय से अगर आप देखें तो सहनीय स्तर के ऊपर बनी हुई है। सहनीय के स्तर मतलब 6% के ऊपर बनी है, तो इसकी वजह से खपत सिकुड़ी होगी, मांग कहीं ना कहीं घटी होगी। लेकिन कहाँ घटी मांग, कितनी सिकुड़ी खपत, ये सब कुछ आप आज के अर्थात में जानेंगे। तो अब अगर आपसे कोई ऐसा तर्क करेगा, ऐसा कोई व्हाट्सएप आपको भेजे कि भाई महंगाई कहाँ महंगाई का असर दिख रहा है, देखो खूब सारी कारें बिक रही हैं, देखो खूब सारे बाइक्स बिक रही हैं, तो आप अर्थात का ये लिंक उसको भेज सकते हैं अपने जवाब में। तो चलिए शुरू करते हैं अर्थात और चलते हैं उत्तर प्रदेश के एक औद्योगिक नगर कानपुर। मिलते हैं दीपू भैया से। सर, दीपू भैया की उलझन क्या है?
दीपू भैया इस बजट की तरफ बहुत आ, बहुत गंभीरता के साथ देख रहे हैं और आज का अर्थात चूंकि हम बजट की तरफ बढ़ रहे हैं, ये महीना है तो हम बजट के संदर्भों में इसमें अर्थात की और Economicom की एक श्रृंखला सी लेकर आ रहे हैं, जिसमें इस आने वाले बजट की के कई सारे सूत्र आपको मिलेंगे जिनकी छाया में ये बजट बनने वाला है। क्योंकि ये बजट भारत की आर्थिक विकास दर के छः फीसदी के आसपास रहने की छाया में बनने वाला है। रिकॉर्ड महंगाई, ऊंची ब्याज दरें, बहुत सारी ऐसी परिस्थितियां उसमें बनने वाला है। दीपू भैया से हमने पूछा कि आखिर ये जो पूरी महंगाई की गुत्थी है ये है क्या? जब भी आप महंगाई की बात करें अपने आसपास तो लोगों को ये समझ में नहीं आता। बहुत सारे लोगों को महसूस होती है, पर बहुत सारे लोगों के तर्क ये होते हैं कि सब कुछ चीज़ें तो बिक रही हैं बाजार में, बिक्री तो कहीं कम नहीं हो रही, सरकार का जीएसटी कलेक्शन भी खूब हो रहा है, तो फिर महंगाई दिखती कहाँ है? दीपू भैया की उलझन ये है कि दीपू भैया घरेलू सामानों की खपत के जो सामान हैं उनके डिस्ट्रीब्यूटर हैं। उनके पास पंद्रह बीस अलग अलग ब्रांड्स की एजेंसियां हैं, जिसमें टॉफ़ी, चॉकलेट, केचप, चाय बेचने वाली कंपनियों से लेके और घरेलू सामान बेचने वाली कंपनियां हैं। पिछले पाँच छः महीने में उनका मुनीम उनको जब भी हिसाब दिखाता है तो वो बड़े उलझन में फंस जाते हैं। वैसे वो समझ समझदार कारोबारी हैं, अपना हिसाब करीब से रखते हैं, पर उनका मुनीम जब उनको हिसाब दिखाता है तो उनको आश्चर्य होता है। ज़्यादातर सामानों की बिक्री बढ़ नहीं रही है, स्टैग्नेट है, लग है, जितना आ रहा है उतना बिक रहा है, कई कुछ की की बिक्री घट गई है। पर चूंकि जैसा भारत में डिस्ट्रीब्यूटर्स की व्यवस्था होती है कि उनके पास कई सारे उत्पाद होते हैं, तो कुल मिलाकर आ, कुछ की बिक्री घटती है, कुछ की बढ़ती है, एक संतुलन बना रहता है।
उनकी ज़्यादा बड़ी दिक्कत यह है कि कई सामानों की डिमांड बिल्कुल जिद्दी की तरह एक जगह अड़ गई है, उसमें कोई बढ़ोतरी नहीं हो रही। जब भी अब उनके दीपू के पास हर महीने, हर हफ्ते, हर पंद्रह दिन में कंपनियों के एजेंट आते हैं, जो व्यवस्था है, तो जब भी कंपनियों के एजेंट को दीपू ये बताते हैं कि भाई ये प्रोडक्ट रेंज है आपकी, इस प्रोडक्ट रेंज में पिछले पाँच महीने से सेल्स नहीं दिख रही है, जहां है वहीं है, नई डिमांड नहीं आ रही और इनकी डिमांड गिर रही है, तो अगली खेप में कंपनियां कीमत बढ़ा के सामान बेच देती हैं उनको, या पैकेट में थोड़ा माल घटा देती हैं। अब दीपू के कमीशन में कमी नहीं आती उससे, क्योंकि दीपू के कई सारे प्रोडक्ट की बिक्री और कमीशन मिलाकर उनका मामला संतुलित रूप से चलता है, पर उनके टर्नओवर में कोई बढ़ोतरी नहीं होती, क्योंकि बिक्री नहीं ज़्यादा हो रही तो उनकी बिक्री के टर्नओवर में कोई बढ़ोतरी नहीं होती। तो जो इंसेंटिव लेने का मामला होता है बिक्री के साथ, जो इंसेंटिव मिलता है जिसमें कि आप ज़्यादा बेचकर थोड़ा प्रोत्साहन पाते हैं, वो मामला थोड़ा कमज़ोर पड़ने लगा है पिछले पाँच छः महीने में। उनको अब बड़े इंसेंटिव नहीं मिलते, क्योंकि उनको सेल्स की ग्रोथ दिखाने का कोई मौका नहीं मिलता, सेल्स नहीं दिखाई दे रही। कोविड के बाद जब बाजार खुला था तो दीपू ने तीन लड़कों की टीम बनाई थी और वो तीन लड़कों की टीम आसपास के बाजारों में सामान छोटी-छोटी दुकानों पर जाकर डिलीवर करती थी। अब दो को हटा दिया है उन्होंने, दो, दो लड़कों को हटा दिया है, क्योंकि नए दुकानदार नहीं जुड़ रहे थे। डिस्ट्रीब्यूटर के तौर पर उनकी, उनके कारोबार का मॉडल ये होता था कि उन्हें हर महीने कहीं नए जगह जाकर कुछ पाँच छः नए दुकानदार जोड़ने होते थे, जिनके पास अपना माल पहुंचाना होता था, तो नए दुकानदार नहीं जुड़ रहे और ना नए ऑर्डर आ रहे हैं। जितने दुकानदार मौजूद हैं उतने को ही वो आपूर्ति कर रहे हैं। अब दीपू की डिलीवरी टीम में केवल एक लड़का बचा है, जिसके साथ वो खुद माल भेजते हैं, सप्लाई करते हैं, वसूली कर रहे हैं। ज़्यादा बड़ी दिक्कत है कि दीपू को अब ज़्यादा दौड़ना पड़ता है क्योंकि उधारी लंबी हो रही है, पेमेंट फंस रहा है, दुकानदार माल तो ले लेता है, पैसा टुकड़ों में फुटकर में दे रहा है। अब अगर दीपू जैसा हाल अपने आसपास सुना हो, आपने सुना ही होगा अपने आसपास के बाजारों में या किसी से सुना है, तो आप ये समझिए कि जो पॉलिटिकल इकोनॉमी की सबसे जटिल और जिद्दी हकीकत है उसके करीब आप पहुंच गए हैं, आपको वो हकीकत दिखाई देती है। दीपू का जो रोजनामचा है, दीपू की जो बैलेंस शीट है, दीपू का जो रोज बनने वाला हिसाब है, वो अर्थशास्त्रियों के अध्ययन का विषय होना चाहिए व्यवहारिक रूप से, क्योंकि आर्थिक सिद्धांतों में जिस स्टैगफ्लेशन का जिक्र होता है, जिस स्टैग्नेशन और इन्फ्लेशन का जिक्र होता है, उस पूरी रेसिपी की जो व्यंजन विधि है वो दीपू के इस परिचय में दिखती है, दीपू के रोजनामचे में और उनकी डायरी में दिखती है। अब स्टैगफ्लेशन का मतलब है कि जहां मांग में कमी हो, महंगाई में बढ़ोतरी हो और बेरोजगारी बढ़े, ये तीन चीज़ें जब एक साथ होती हैं तो स्टैगफ्लेशन आती है। स्टैगफ्लेशन के स्टैग का अर्थ है स्टैग्नेशन यानी ग्रोथ घटना, और फ्लेशन का अर्थ है महंगाई बढ़ना। यहाँ ग्रोथ ये मंदी नहीं होती, स्टैगफ्लेशन को मंदी नहीं माना जाता और ना ये मंदी है, लेकिन ये ग्रोथ भी नहीं है। मतलब तरक्की बस ऐसे कार की तरह ठहर जाती है जिसकी रफ्तार नहीं बढ़ती, वो वहीं उसी गति से धीमे धीमे चलती रहती है।
महंगाई बढ़ती रहती है, इसलिए उस कार पर बोझ बढ़ता रहता है। इसे दुनिया की सबसे जिद्दी आर्थिक बीमारी कहते हैं, आ, क्योंकि ये मंदी से भी ज़्यादा ख़राब है। मंदी जब भी आती है तो दुनिया के बैंकर कर्ज सस्ता कर देते हैं, पूंजी सस्ती करके एक विटामिन का डोज दे देते हैं और इकोनॉमी वापस ग्रोथ के रफ्तार में आ जाती है। पर यहाँ यह है कि इसमें जो दवाएं आपको मंदी दूर करने के लिए दी जानी होती, वही दवाएं मंदी बढ़ाने वाली और महंगाई बढ़ाने वाली साबित हो जाती हैं। इसलिए सबसे जटिल, पेचीदा, मुश्किल होती। कहते हैं कि दुनिया के बैंकर शुभम मंदी से नहीं डरते, बिल्कुल स्टैगफ्लेशन से डरते हैं, क्योंकि इस ये ऐसा ऐसा पेंच है जिसको खोलने में उनको महीनों वर्षों लग जाते हैं। उसकी वजह सबसे बड़ी यह है कि जैसे ही आप मांग बढ़ाने के लिए कर्ज सस्ता करते हैं वैसे महंगाई बढ़ना शुरू हो जाती है, और जैसे महंगाई बढ़ना शुरू हो जाती है वैसे ही डिमांड टूटना वापस शुरू हो जाती है और लागतें और कीमत बढ़ती चली जाती है। स्टैगफ्लेशन का आसानी से इलाज नहीं होता और इसका असर बेरोजगारी के तौर पर हमें दिखाई देता है। भारतीय अर्थव्यवस्था को लेकर कई सारे जो ताजे संकेत हमें दिख रहे हैं पिछले पाँच छः आठ महीनों के दौरान, वो हम दीपू की आ, की बैलेंस शीट को पढ़ते हुए समझने की कोशिश करेंगे, जिसमें आपके बहुत सारे ऐसे पेचीदा सवालों के जवाब शायद मिलेंगे जिन जिन्हें आप जिनके जवाब तलाशने की कोशिश आप पिछले आठ नौ महीने से कर रहे थे।
चलिए सर, तो पहला जवाब तलाशते हैं कि महंगाई बढ़ती है तो कहते हैं कि मांग घटती है, खपत सिकुड़ती है। पुख्ता आंकड़ों में अगर ये चीज समझनी हो, आंकड़ों के साथ समझनी हो तो कैसे समझी जाए?
हाँ, और यहीं से हमारे पहले वो महत्वपूर्ण आंकड़े हमारे सामने आते हैं जिनको सरकार को भी गंभीरता से देखना चाहिए। बाजार तो जो गंभीरता से देख ही रहा है, क्योंकि जो बेच रहा है, जो खरीद रहा है, जिसके पास सामान की बिक्री के आंकड़े हैं, कंपनियों को अच्छी तरह से पता है। और आप लगातार अगर फॉलो कर रहे होंगे तो कंपनियां क्यों हर महीने मांग घटने की, बिक्री घटने की, की शिकायत करती हैं, वो कहाँ से आ रहे हैं ये आंकड़े, इनको हम करीब से समझ सकते हैं। अभी तक हम जब महंगाई के आंकड़ों को देखते हैं या उत्पादन के आंकड़ों को देखते हैं शुभम, तो अलग अलग दो तस्वीरों में देखते हैं। महंगाई का आंकड़ा हम अलग से देखने की कोशिश करते हैं और उत्पादन में कमी बेशी का, बढ़ोतरी का आंकड़ा अलग अलग देखने की कोशिश करते हैं। संदर्भ के लिए हम बता दें कि हर महीने सरकार औद्योगिक उत्पादन के आंकड़े जारी करती है, परचेजिंग मैनेजर इंडेक्स आते हैं और महंगाई के आंकड़े जारी करती। हमने पहली बार इन दोनों आंकड़ों को करीब रखकर एक साथ देखने की कोशिश की ताकि हम तस्वीर समझ सकें कि आखिर जो महंगाई, जो जिद्दी महंगाई हमें दिख रही है, जिसको रिजर्व बैंक भी जिद्दी मान रहा है, सरकार भी जिद्दी मान रही है, रिजर्व बैंक भी मान रहा है कि अगले साल तक महंगाई कम होने की, दो हज़ार तेईस में महंगाई कम होने की गुंजाइश नहीं है, तो कहीं तो असर कर रही होगी, कहीं तो मार रही होगी, कहीं क्यों नौकरियां आखिर नहीं आ रही, क्यों बेरोजगारी की दर रिकॉर्ड लेवल पर है, क्यों एफएमसीजी कंपनियां बिक्री बिक्री लगातार घटते जाने की शिकायत कर रही हैं, ये कहाँ हाइट कर रही है, उसे हमने समझने की कोशिश की। जीएसटी के आंकड़े देखें तो आपको ऐसा लगता है कि कहीं महंगाई का असर नहीं है, मांग ही मांग है चारों तरफ, क्योंकि जीएसटी के आंकड़ों में तो रिकॉर्ड टैक्सेशन हो दिखाई देता है, जिस पर हम आगे बात करेंगे। अगर ये सब कुछ है तो फिर स्टैगफ्लेशन क्या कहाँ से आ रही है? फिर दीपू की बैलेंस शीट में टर्नओवर की ग्रोथ क्यों नहीं दिखती? कंपनियां कीमत बढ़ाकर दीपू का कमीशन भी थोड़ा सा बढ़ा देती हैं, लेकिन मांग बढ़ती हुई नहीं दिखाई देती। आ, इसकी पैमाइश पहले तक मुश्किल थी, लेकिन भारत में इतने परस्पर विरोधी तथ्य होते हैं कि उन्हें समझने में हमें दिक्कत होती है। अब हम इससे इस पूरे आंकड़ों को कुछ दूसरे नज़रिए से देखते हैं, क्योंकि अर्थव्यवस्था में सबसे बड़ी तस्वीर शुभम पूरी तस्वीर ही होती है।
पूरी तस्वीर।
हमेशा अर्थव्यवस्था की जिस तस्वीर पर हमें भरोसा करना चाहिए वो बिग पिक्चर या मैक्रो पिक्चर होती है, जिसमें हमें बड़ी तस्वीर से समझ में आता है कि बाकी सारी गतिविधियां एक दूसरे के पैरेलल कैसे चलती हैं। और बजट की तरफ बढ़ते हुए तस्वीर हमारे लिए बहुत ज़रूरी है जानना, ताकि सरकार को भी ये जानकारी रहे या सरकार को भी ये पता रहे कि जमीन वास्तविकता क्या है और बजट उस रोशनी में बने। महंगाई कैसे मांग खा जाती है, इसका के सबूत हमारे सामने उपलब्ध हैं। और महंगाई की का असर नापने का, खपत पर या मांग पर असर नापने का जो सबसे महत्वपूर्ण बाजार है, सबसे उपयुक्त बाजार है, वो उपभोक्ता बाजार है।
उपभोक्ता।
व्यावहारिक रूप से आप जो कंज्यूमर प्रोडक्ट्स का मार्केट है, और इसमें वर्ग में हर तरीके के उपभोक्ता उत्पाद शामिल हैं। इसमें चाय, मसाले, व्यंजन, बिस्किट से सीमेंट और कारों तक का बाजार है। और हर महीने जारी होने वाला औद्योगिक उत्पादन सूचकांक इसकी जानकारी देता है, कंज्यूमर ड्यूरेबल्स की कैटेगरी में और कंज्यूमर नॉन ड्यूरेबल्स की कैटेगरी में। ये दो वर्ग हैं, इन दो वर्गों में हमें भारत के पूरे उपभोक्ता बाजार की तस्वीर महीना दर महीना मिलती रहती है और हम उन्हीं आंकड़ों पर जा रहे हैं। अब आप गौर से इस आंकड़े को देखिए ध्यान से। अप्रैल से अक्टूबर के बीच भारत में, अप्रैल से अक्टूबर 2022 के बीच भारत में कंज्यूमर ड्यूरेबल्स के उत्पादन में 6.6 फीसदी की गिरावट आई। अप्रैल से अक्टूबर के दौरान पिछले पूरे साल में बहुत सारे आंकड़े आपके सामने तैरते रहे, पर उनकी परतों के नीचे आंकड़े छिपे होते हैं। और हम अक्सर Economicom में चर्चा में कहते हैं कि अर्थव्यवस्था में जो आंकड़े ऊपर दिखते हैं और जब बहुत सारे परस्पर अंतर्विरोधी आंकड़े तैर रहे हों तो परत खोलकर उसके भीतर के आंकड़े देखने चाहिए, जहां से असली असली तस्वीर निकलती है। कंज्यूमर ड्यूरेबल्स में इलेक्ट्रॉनिक्स से लेकर कार तक और बिजली के उत्पाद तक सारी चीजें शामिल हैं। 2021 में यहाँ तीस दशमलव चार फीसदी की बढ़त दर्ज हुई थी, तीस फीसदी की बढ़ोतरी थी, जो पेंटअप डिमांड थी, उत्पादन खोलने का का नजरिया था। लेकिन इस साल जब सब कुछ ठीक था, बेहतर था, तब यहाँ छह दशमलव छह फीसदी की गिरावट दर्ज हुई। कंज्यूमर नॉन ड्यूरेबल्स यानी साबुन, बिस्किट, मंजन, शैम्पू, इनके उत्पादन में अक्टूबर 2022 में तो सिकुड़ के माइनस चार दशमलव दो फीसदी रह गई। ये दो बड़ी कैटेगरीज हैं जो कि पीछे पिछले साल 2021 में इसी दौरान सात दशमलव दो फीसदी की दर से बढ़ी थी। ये दो आंकड़े हमें पूरी तस्वीर दिखाते हैं कि भारत के उपभोक्ता बाजार में उत, में उत्पादन में कमी आई क्योंकि मांग कम हो रही थी।
कम हो रही थी।
यहां एक फैक्टर जो हमें करीब से आ, से समझ में आता आता है वो ये कि इन दोनों ही कैटेगरीज के उत्पादों का, इन्हीं दोनों वर्गों के उत्पादों का महंगाई से सीधा, सीधा रिश्ता है और यहीं से महंगाई और मांग का जो संबंध है वो दिखाई देता है। बैंक ऑफ बड़ौदा का एक ताज़ा अध्ययन आया, काफ़ी उपयुक्त अध्ययन है, जिसके आधार पर हमें समझ पाते हैं कि आ, आप अगर औद्योगिक उत्पादन सूचकांक और महंगाई के आंकड़ों को एक साथ रखकर देखें तो आपको ये दिखाई देगा कि करीब 20 से ज़्यादा प्रोडक्ट ऐसे हैं जिनमें महंगाई के कारण जिनकी मांग में कमी आई और उनके उत्पादन में गिरावट दर्ज हुई। ये चार्ट आप देखें तो आपको दिखाई देगा।
इस चार्ट में आपको 2021 और 2022 की बिक्री की ग्रोथ दिखाई देती है और 2021 और 2022 की महंगाई की ग्रोथ दिखाई देती है। आप एक तरफ से इस चार्ट को देखना शुरू करें तो आपको दिखाई देगा कि वो सारे उत्पाद जिनकी महंगाई की दरें बढ़ती चली गई उन सबकी बिक्री में गिरावट दिखती है। अब इसमें एक दिलचस्प किस्सा फर्टिलाइजर्स का है। फर्टिलाइजर्स की इस आंकड़े में फर्टिलाइजर्स की के आंकड़े को करीब से देखना जरूरी है। सरकार की सब्सिडी के बाद उर्वरक की मांग टूटी, बिक्री में गिरावट हमें दिखाई देती है 2022 में 2021 की 21 की तुलना में में। इसकी वजह यह थी कि जिन वर्गों में सरकार सब्सिडी नहीं देती, जैसे पोटाश और फास्फेट जैसे वर्ग हैं, वहां कीमतों में करीब तीन दशमलव दो फीसदी की बढ़ोतरी हुई, लेकिन बाकी जितनी सब फर्टिलाइजर थी जिन पर सरकार सब्सिडी देती थी उनमें हमें कीमतों में बढ़ोतरी नहीं दिखाई दी। इसलिए 2022 में इनकी में यहाँ पर इनकी 2022 में इनकी महंगाई चार्ट दोबारा देखें तो 2022 में यहाँ पर महंगाई करीब बारह फीसदी दिखाई दी, जो तीन दशमलव दो फीसदी महंगाई थी फर्टिलाइजर की में, और बिक्री उस हिसाब से हमें गिरती दिखाई देती है। ये बात तब है जबकि अक्टूबर में खरीफ के मौसम के दौरान मानसून के असर के बाद भारत में में बुवाई अच्छी हुई थी और रिकॉर्ड सोइंग हुई, उसके बाद भी हमें फर्टिलाइजर की मांग में गिरावट दिखाई देती है। स्टील की कीमतों को देखें इसी चार्ट में तो आपको दिखाई देगा कि 2022 में महंगाई की रफ्तार धीमी तो पड़ी, लेकिन दहाई के अंक में स्टील की कीमतों में महंगाई बनी रही। इन्फ्लेशन की रेट बहुत ज़्यादा थी, 2021 में उनतालीस फीसदी थी, जो 2022 में पंद्रह फीसदी के आसपास महंगाई रही और हमने उसकी सेल्स की ग्रोथ 28 से 11 फीसदी पर आते देखी साल दर साल के आधार पर। खाद्य सामानों में अगर आप देखें तो मक्खन, घी, केक, बिस्किट, चॉकलेट, कॉफ़ी, कपड़े, फुटवियर, इन सब में पाँच से साढ़े बारह फीसदी तक की महंगाई दर है और इन सब की बिक्री एक साल के दौरान घट गई है। यानी जो खपत के सारे सामान थे उनकी उनकी मांग में कमी आई। तो दीपू की अगर बैलेंस शीट पर हमें टर्नओवर ना बढ़ने की या सेल्स ना दिखाई देने की वजह दिखाई दे रही है तो उसकी एक प्रमुख वजह। इसमें भी खासतौर पर आप मक्खन, केक और लिनन कपड़ों और फुटवेयर की बिक्री देखेंगे इस चार्ट में तो आपको दिखेगा कि वो एक तरह से निगेटिव हो गई, उनकी सेल्स में नकारात्मक की ग्रोथ हुई, यानी पिछले साल जितनी बढ़ोतरी हुई थी उससे कम माल बिका। सीमेंट और ज्वेलरी दो और उत्पाद थे जिनकी बिक्री में तेज गिरावट आई, क्योंकि यहाँ छः से सात फीसदी की महंगाई दिखाई देती।
महंगाई थी।
अब ये वो उत्पाद हैं जो आमतौर पर हर आय वर्ग के, हर इनकम ग्रुप के के आ, की खपत का हिस्सा हैं। उनकी क्वालिटी, उनकी क्वांटिटी, उनका वैल्यू अलग-अलग हो सकता है। और यहाँ ये दिखता, ये स्पष्ट रूप से दिखता है कि जैसे जैसे महंगाई बढ़ती जाती है मांग में तेज गिरावट दिखाई देती है और ये रिकॉर्ड हुई है अप्रैल और अक्टूबर के दौरान।
सर, ऐसे भी कुछ उत्पाद हैं जो महंगाई बढ़ने के बाद भी जिनकी मांग पर कोई असर नहीं पड़ा।
हाँ, ये दिलचस्प दूसरा आंकड़ा है, आ, लेकिन ये सूची बहुत छोटी है शुभम। महंगाई की से मांग ना प्रभावित होने वाली आ, वाले उत्पादों की सूची छोटी है।
इनकी बिक्री भी बढ़ी और इनकी कीमतें भी बढ़ी, ये एक महत्वपूर्ण बात है। और ये भी बाजार का अपना एक फिनोमेना होता है कि कीमतें बढ़ने के बाद भी बिक्री बढ़ी। इसमें एक तो सब्सिडी वाली यूरिया और उर्वरक है जिसमें कि सरकार सब्सिडी देती थी तो कीमतों में कोई बढ़ोतरी नहीं हुई, आपको दिखाई देता, देता है। इसके अलावा चार और प्रोडक्ट इसमें दिखते हैं, आइसक्रीम, डिटर्जेंट, टूथपेस्ट और मोबाइल।
मोबाइल
डिटर्जेंट की, की, की बिक्री पाँच दशमलव छः फीसदी बढ़ी जबकि महंगाई बारह फीसदी बढ़ी। आइसक्रीम की महंगाई पाँच दशमलव नौ फीसदी थी लेकिन सेल्स बढ़ी, बढ़ी काफ़ी तेज़ी से। मोबाइल्स की बिक्री बढ़ी और टूथपेस्ट की बिक्री बढ़ी। अब आप इन्हें एसेंशियल प्रोडक्ट के तौर पर मान सकते हैं कि लोगों ने इन्हें खरीदा महंगाई के, के, के बावजूद, पर इनकी सेल्स में बढ़ोतरी दिखाई दी। हम यहाँ एक चीज़ रेफर करना चाहेंगे कि इसीलिए जो एफ एम सी जी कंपनियाँ हैं वो लगातार वॉल्यूम ग्रोथ में गिरावट की बात कर रही हैं। उनको लगातार वो पिछले पाँच छः महीने से कह रही हैं कि मात्रा में उनकी बिक्री नहीं बढ़ रही। बैंक ऑफ बड़ौदा के इस अध्ययन में आप एक और चीज़ देखेंगे, कुछ ऐसे उत्पाद भी मिलते हैं जिनकी बिक्री का महंगाई से रिश्ता स्पष्ट नहीं होता, जैसे कि कारें, ट्रैक्टर, दोपहिया वाहन। ये चार्ट अगर आप गौर से देखें तो आपको दिखाई देगा इसमें कारें हैं, ट्रैक्टर हैं, दोपहिया वाहन है और कंप्यूटर हैं। इनकी सबकी कीमतें बढ़ी पर इनकी बिक्री में गिरावट नहीं आई, इनकी बिक्री में बढ़ोतरी भी दिखाई दी। दो हज़ार अठारह के बाद सबसे ज़्यादा कारें हमने बिकती हुई देखी। कंप्यूटर्स की, हालांकि मोबाइल की बिक्री में हमने अक्टूबर तक का आंकड़ा है, मोबाइल की बिक्री में हमने बाद के महीनों में नवंबर दिसंबर के महीनों महीनों में गिरावट देखी थी। तो ये एक ऐसी कैटेगरी है जहां पर शायद जो लोग खरीदने वाले पहुंच रहे थे उनके ऊपर कीमतों में बढ़ोतरी का बहुत ज्यादा उनकी जेब पर असर नहीं दिखता था।
असर नहीं। सर, अब ये स्टैगफ्लेशन की खिचड़ी आपने बताया कि जो जो चीजें हैं वो सब कुछ लगभग दिख रहा है, तो स्टैगफ्लेशन की खिचड़ी ठीक बजट से पहले पकना अर्थव्यवस्था में कितनी बड़ी चिंता है?
हाँ, दो हज़ार बाईस तेईस में जो कुल उत्पादन में में कमी नज़र आई थी, जिसका जिसे हम बेस इफेक्ट कहते हैं, आ, हैं, उसका भी असर हमें इन आंकड़ों पर दिखाई देता है। लेकिन मांग और महंगाई का रिश्ता यहाँ बहुत करीब से स्थापित होता दिखाई दे रहा है। अब यहाँ पे एक और दिलचस्प पहलू है जो कि बजट की दृष्टि से महत्वपूर्ण हो जाता है कि यहाँ फिर यह साबित होता है कि जीएसटी का संग्रह महंगाई बढ़ने के कारण हो रहा है, मांग बढ़ने के कारण नहीं हो रहा है। अगर आप इन्फ्लेशन के साथ भारत के जीएसटी के आंकड़ों को देखें, जिस पर हम एक विस्तार से इकोनॉमिकम में चर्चा कर चुके हैं और उसका लिंक हम इसके इस कार्यक्रम के डिस्क्रिप्शन में आपके पास उपलब्ध होगा, जहां जाकर आप देख सकते हैं कि जीएसटी और महंगाई का रिश्ता आप वापस विजिट करके समझ सकते हैं कि जीएसटी और महंगाई का करीब, कैसे करीबी रिश्ता दिखाई देता है।
कर चुके हैं
तो जब सारे मोर्चों से, चाहे आ, मांग के मोर्चे से देखें या कंपनियों की तरफ से आने वाली सूचनाओं में मांग और बिक्री गिरने के आंकड़े आ रहे हैं, तब भी जीएसटी का संग्रह बढ़ना क्या साबित करता है या कहां से आता है, ये इससे स्पष्ट हो जाता है। अब शुभम, इस स्टैगफ्लेशन की रोशनी में, मतलब ये जो जिद्दी महंगाई, बेरोजगारी और मंदी है, इसकी रोशनी में बजट की गणित बेहद पेचीदा हो गई। ये बजट वैसा नहीं है बिल्कुल जैसे बजट आमतौर पर हम देखते रहते थे, इसमें साढ़े छः, सात फीसदी, आठ फीसदी की विकास दर के आसपास आने वाले बजट थे। अर्थव्यवस्था में चार बड़े स्टेक होल्डर्स हैं मौजूदा परिस्थिति में। पहला है प्रोड्यूसर, जिसमें इंडस्ट्री और सर्विसेज प्रोड्यूसर है। दूसरा है कंज्यूमर, हमारे आप जैसे लोग। तीसरे हैं एम्प्लॉयमेंट सीक करने वाले लोग जिनको रोजगार चाहिए, और चौथी स्टेक होल्डर सरकार है जिसको इस पूरे कारोबार से टैक्सेस चाहिए, उसे टैक्सेस मिलते हैं।
महंगाई और लागत बढ़ी, प्रोड्यूसर्स ने अपनी गणित बदल दी, प्रोड्यूसर्स ने अपने उत्पादन, क्योंकि वो सबसे ज़्यादा सूचनाओं के करीब बैठे हैं, उन्हें सबसे बेहतर ढंग से प्राइस पावर उनके हाथ में है, जो कि शेयर बाजार, जो कि बाजार की सबसे बड़ी शक्ति है, कीमतें तय करने की का अधिकार उनके पास है, तो उन्होंने अपनी पूरी गणित बदल दी। अब कानपुर के दीपू को माल तो महंगा मिल रहा है, लेकिन मांग में कमी के साथ कंपनी अपनी कंपनियां उतनी कीमत बढ़ा नहीं जिससे उनके न्यूनतम मार्जिन सुनिश्चित रहें, उनके मार्जिन में कमी ना आए। तो वॉल्यूम तो गिर रहा है, कीमतें तो गिर, अगर वो 100 पैकेट बेच रही हैं और अब 70 पैकेट बिक रहे हैं तो पर 70 पैकेट पर उनका मार्जिन कीमतें बढ़ने के कारण या या उसमें मिलने वाले सामान की कमी के कारण प्रोटेक्ट हो रहा है, ये दिखाई दे रहा है। डिस्ट्रीब्यूटर्स के कमीशन सुरक्षित हैं, लेकिन यहाँ उनकी बड़ी समस्या यह है कि उनके कारोबार में कोई एक्सपेंशन नहीं दिख रहा है, ग्रोथ नहीं दिख रही, नए मार्केट नहीं आ रहे हैं, नए ग्राहक नहीं जुड़ रहे हैं, नए दुकानदार नहीं आ रहे हैं।
नहीं दिख
इसलिए जो भविष्य की योजनाओं में वो निवेश करना चाहती हैं या अपनी क्षमताएं बढ़ाना चाहती हैं, वो सारी प्रक्रिया उन्होंने रोक दी। और यही बात वित्त मंत्री शिकायत के तौर पर बार बार अधिक उद्योगपतियों से कहती हैं कि वो निवेश करने से क्यों रुके हुए हैं, तो उसका आंकड़ा यहाँ दिखाई देता। वो नई उत्पादन क्षमताएं तब तक नहीं बनाएंगी जब तक कि नई मांग वापस लौटकर नहीं आएगी, नए ग्राहक आना आना शुरू नहीं करेंगे, नए लोग खपत नहीं बढ़ाएंगे, तब तक वो वो इसमें नया निवेश नहीं करेंगे।
नहीं आएगी,
दूसरी तरफ है कंज्यूमर, हमारे आपके जैसे, इस माहौल ने उनकी खपत का पूरा नजरिया ही बदल दिया पिछले दो साल में, तीन साल में। आ, इसलिए आप देखें अगर ये पूरे पूरे चार्ट को एक बार फिर से, तो आपको दिखाई देगा कि जितनी ज़रूरी चीज़ें हैं, जितनी खपत की प्रमुख प्रमुख चीज़ें हैं, उन सब की मांग में तेज गिरावट आई है जरूर, क्योंकि वो अब उपभोक्ता महंगाई के कारण अपनी खपत को सिकोड़ रहे हैं। अब रिजर्व बैंक का ताज़ा कंज्यूमर कॉन्फिडेंस सर्वे देखिए ध्यान से। यह सर्वे आपको बताता है कि भारत का उपभोक्ता सोचता किस तरह से, कैसे सोच रहा है और क्या उस तरह से वित्त मंत्री या सरकार के नीति नियामक सोच रहे हैं। यह सर्वे बताता है कि भारत के अधिकांश उपभोक्ता अगले एक साल तक, यह सर्वे अगले एक साल के एक्सपेक्टेशंस का को नापने की कोशिश करता है, भारत के अधिकांश उपभोक्ता अगले एक साल तक गैर जरूरी सामानों पर खर्च नहीं करना चाहते हैं। अगर आप ग्रोथ देखें तो केवल 0.6% की ग्रोथ रेट दिखती है spending on non essential items के एक्सपेक्टेशंस के ऊपर। और अगर आप 2000 जनवरी के से और नवंबर तक के आंकड़े में देखें तो लगातार इसमें में चौदह माइनस में नॉन एसेंशियल आइटम्स की बिक्री दिखती। स्पेंडिंग ऑन एसेंशियल आइटम्स यानी जरूरी सामान जिनकी बिक्री महंगाई से प्रभावित होने के बाद भी दिख रही है, उनमें भी बढ़ोतरी की रफ्तार वही बनी हुई है, सत्तर फीसदी के आसपास बनी हुई। ओवरऑल स्पेंडिंग में थोड़ी बहुत मामूली बढ़ोतरी दिखाई दे रही है और यही वजह है कि दीपू को नए ग्राहक नहीं मिल रहे, दीपू का टर्नओवर नहीं मिल रहा।
नहीं
हम उस चार्ट पर वापस जाते हैं जहां हम डिमांड और कंज्यूमर ग्रोथ ग्रोथ का ग्रोथ को करीब से देख सकते हैं। वो चार्ट हम दोबारा फायर करते हैं तो आपको दिखाई देगा कि कंज्यूमर की डिमांड और बाजार में मांग का मांग का जो असर है है वो कैसे इस चार्ट पर दिखाई देता है। एक और चार्ट हम टीम से कहेंगे कि फायर करें जिसमें हमने ग्राफ लगाया लगाया था कंज्यूमर डिमांड वाला। इस चार्ट को आप करीब से देखिए, ये चार्ट आपको बताता है कि जो कंज्यूमर ड्यूरेबल्स का का इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन इंडेक्स है और जो कंज्यूमर नॉन ड्यूरेबल का का, का प्रोडक्शन इंडेक्स है, इसमें डिमांड में लगातार तेज गिरावट अक्टूबर तक दिखाई दे रही और यही वजह है कि लोग नई चीज़ों पर खर्च नहीं करना चाहते।
सर ये तो हो गए दो भागीदार, बचे दो भागीदार और एक रोजगार और एक सरकार, इनका क्या हाल है?
अब इनका ये इस पूरी परिस्थिति का असर आप भारत के रोजगार बाजार पर करीब से देख सकते हैं। अप्रैल से दिसंबर के बीच भारत में बेरोजगारी दर सात फीसदी से ऊपर रही लगातार। शहरी बेरोजगारी दर दिसंबर में दस फीसदी से ऊपर निकल गई। गांव में काम नहीं है। स्टैगफ्लेशन का सबसे बड़ा सबूत यही होता है कि रोजगार क्यों टूट रहे हैं, क्योंकि कंपनियों ने नई क्षमताओं में निवेश बंद कर दिया और जो भारत का ट्रेडिंग नेटवर्क है उसने नए बाजारों के एक्सप्लोरेशन में, नए बाजार बनाने में, नए ग्राहकों को जोड़ने में निवेश कम कर दिया क्योंकि मांग टूटी हुई है। तो भारत में या तो व्यापार मिलते हैं, रोजगार मिलते हैं व्यापार बढ़ने से, या रोजगार मिलते हैं उद्योगों में निवेश बढ़ने से। इन्हीं दो जगह से नए रोजगार मिलना शुरू होते हैं।
निवेश बढ़ने से
कंपनियों ने मांग के हिसाब से अपने उत्पादन को कटौती कर ली, शिफ्ट बदल ली, उसको एडजस्ट कर लिया, प्रोडक्शन कैपेसिटीज को मैनेज कर लिया। इसलिए श्रम बाजार में लेबर पार्टिसिपेशन रेट बढ़ा है। श्रम बाजार में काम मांगने वाले लोग तो हैं लेकिन काम नहीं है, और इसीलिए दीपू ने अपने छोटे से कारोबार से भी दो लोगों को निकाल के बेकारी बढ़ाने में अपना कंट्रीब्यूशन कर दिया, इसीलिए उन्होंने अपने दो लड़के वहां से हटा दिए। अब अंत में सरकार, यह भारत का पहला बजट है जो फिलहाल कम से कम पाँच छः महीने तो दिख ही रहा है स्टैगफ्लेशन की छाया में आएगा, जहां आपको स्पष्ट रूप से भारत में महंगाई दर ऊंची, विकास दर में गिरावट, बेरोजगारी दर डबल डिजिट में, इन सारी परिस्थितियों के बीच में आएगा।
आएगा,
अब अगर आप आंकड़े गौर से देखें कि इस साल भारत की आर्थिक विकास दर 2022-23 में, जो हम साल खत्म करने जा रहे हैं मार्च में, हम भारत की अगर आर्थिक विकास दर छः दशमलव नौ फीसदी भी रहती है, हालांकि इससे कम रहने की संभावना है, छः दशमलव पाँच से छः दशमलव छः फीसदी रहने की की संभावना है। अगर इतनी भी रहती है तो भी बीते तीन साल में, कोविड के के दो साल मिलाकर अभी तक बीते तीन साल में भारत की औसत सालाना विकास दर दो दशमलव आठ फीसदी ही रहेगी, यानी तीन फीसदी से नीचे रहेगी।
नीचे रहेगी,
कोविड से पहले के तीन सालों में औसत विकास दर पाँच दशमलव सात फीसदी थी, अलग अलग वर्षों की विकास दर को मिलाकर। यानी हम भारतीय अर्थव्यवस्था तीन साल के चरण में चरण में जो बड़ी पिक्चर है, तीन साल के चरण में कोविड से पहले जिस रफ्तार से ग्रो कर रही थी, बीते तीन साल में उसकी लगभग आधी रफ्तार से ग्रो कर रही है। और यही आ, यही वजह है कि भारत का आ, का अगर गौर से देखें तो बीतले बीते छत्तीस महीनों में भारत का जीडीपी तीन फीसदी की दर से भी नहीं बढ़ता हमें दिखाई दे रहा, और यही वो असर है जो हमको को खपत पर दिखाई दे रहा है। अब अगर 2024 की विकास दर भी छः फीसदी से नीचे रहती है, जिसके आकलन हमें दिखाई दे रहे हैं शुभम, क्योंकि बजट के लिए बहुत महत्वपूर्ण तथ्य है, तो लोगों की चार साल तक लोगों की कमाई में कोई बड़ी बढ़ोतरी नजर नहीं आएगी।
बड़ा नहीं
2019 से लेकर लेकर और 2024 तक लोगों की आय में, कमाई में कोई बढ़ोतरी नहीं नजर आएगी। और इसीलिए ये माना जा रहा है कि 2023 में अगर महंगाई दर सहनीय स्तर के आसपास भी आ गई, यानी छः फीसदी के आसपास भी आ गई, तो भी डिमांड में बड़ी बढ़ोतरी नहीं लौटेगी, क्योंकि उस महंगाई दर के साथ अगर बाजार में कीमतें कम भी होती हैं तो लोगों के पास बचते या मांग या पैसे उनके जेब में नहीं होंगे, और मांग के बिना कंपनियां नया निवेश नहीं करेंगी, रोजगार नहीं बने बनेंगे।
नहीं होगी,
और इसलिए अगले साल इन आंकड़ों पर हमें करीब से निगाह रखनी होगी। हम ध्यान दें, बजट पर देखेंगे कि अगले साल सरकार रा, राजस्व के रेवेन्यू के क्या लक्ष्य लेकर आती है, कौन से टारगेट्स लेकर आती है कि या तो महंगाई बढ़ती रहेगी तभी सरकार के राजस्व में बढ़ोतरी आएगी, या फिर मांग निकलनी चाहिए, मांग बढ़ने की संभावना आ, आ, अगले एक साल में दिखाई देनी चाहिए। और इसके बाद जीएसटी के संग्रह में बढ़ोतरी को बनाए रखना सरकार के लिए अगले साल शायद थोड़ा थोड़ा चुनौतीपूर्ण होने वाला है।
तेजी बनाए रखना,
तो यही है वो जिद्दी स्टैगफ्लेशन जिसने दीपू की बैलेंस शीट पे दस्तखत कर दिए हैं पिछले पाँच छः महीनों में। वित्त मंत्री की बैलेंस शीट पर दस्त, इसके दस्तखत होने वाले हैं, उसकी तरफ ये बढ़ रही है। वित्त मंत्री को कुछ करना होगा, वित्त मंत्री को करना ये होगा कि वित्त मंत्री को शायद इस जो शायद करेंगी करना उन्हें करना चाहिए, करेंगे कि नहीं हम नहीं कह सकते, उन्हें इस बार कुछ ऐसा करना होगा जिससे लोगों के लिए की ज़िंदगी जीने की लागत कम हो सके, कुछ टैक्स कम हो, लोगों की खपत को बढ़ावा मिले, क्योंकि मांग तुरंत तभी लौटेगी जब डिमांड को को लाने के लिए लोगों के हाथ में ज़्यादा पैसे छोड़े जाएंगे। अब वो छोड़े जाने का तरीका एक ही है, या तो लोगों की तनख्वाहें, वेतन, उनकी खपत बढ़े, और या फिर उन्हें महंगाई में बड़ी रियायत, टैक्स में तत्काल बड़ी रियायत मिलना शुरू हो, कमाई बढ़ेगी तभी शायद अगले साल बात बनेगी।
छोड़े जाएं।
ये बजट की का, की पृष्ठभूमि है जो हमें अभी दिखाई देती है।
तो इस बार जब आप बजट सुने तो पूरी तरीके से ये सुनिएगा कि हर घोषणा के बाद आपकी कमाई पर इसका क्या असर पड़ेगा। अगर कमाई बढ़ेगी तो मांग बढ़ेगी, मांग बढ़ेगी तो निवेश बढ़ेगी, और निवेश बढ़ेगा तो रोजगार आएंगे। तो पहिया पूरा शुरू होना है आपकी कमाई बढ़ने से और मांग बढ़ने से। तो इस बार के, का बजट जब सुनिएगा तो गौर से कान लगाकर ये सुनिएगा कि कौन सी घोषणा ऐसी है जो आपकी महंगाई, आपकी कमाई को बढ़ा रहा है। सर, कमाई बढ़े तो फिर महंगाई भी बहुत ज़्यादा असर नहीं करती है, आंकड़े ये भी बताते हैं।
हाँ, अगर कमाई बढ़े, जिन लोगों के पास आप देखिए जिन जिन चीज़ों की बिक्री में बढ़ोतरी हमें इस आंकड़े में दिखाई देती, वो शायद वही इनकम वर्ग है है जिसके जिसके ऊपर महंगाई बढ़ने का कोई बड़ा असर नहीं दिखाई देता।
कोई हाँ, जहाँ पे बहुत नहीं हो
लेकिन जो बिस्किट खा रहा है, जो फुटवियर पहन रहा है, उसके ऊपर महंगाई बढ़ने का असर दिखाई देता है और वहाँ मांग मांग टूटती दिखाई देती है।
उसको असर पड़ता है। महंगाई सबको एक तरह से नहीं मारती है।
अब सर सवाल जवाब की बारी, अगला चरण शुरू करते हैं। पहला सवाल आया है सर संदेश जी का। संदेश जी ये कह रहे हैं कि महंगाई और मंदी के दौर में क्या सरकार जीएसटी काउंसिल को खपत रोजगार बढ़ाने के लिए टीवी, फ्रिज, बाइक, छोटी कार जैसे चीज़ों पर टैक्स कम करने की, ऑपरेटिंग कॉस्ट कम करने की ज़रूरत नहीं है?
सरकार जीएसटी काउंसिल से कहे, केंद्र सरकार आ, मुश्किल है, क्योंकि जीएसटी काउंसिल तो दूसरे ही प्रस्ताव पर विचार कर रही है, वो तो टैक्स में बढ़ोतरी के प्रस्ताव पर विचार कर रही है, वो तो एक, उसको तो रेवेन्यू न्यूट्रल रेट से ऊपर जाकर राज्य सरकारों को, केंद्र सरकारों को, केंद्र सरकार के राजस्व में बढ़ोतरी के लिए टैक्स बढ़ाने की व्यवस्था करनी है, क्योंकि अब राज्यों को भी ज़्यादा पैसे चाहिए, उनको जो कंपनसेशन मिलता था केंद्र सरकार से वो भी बंद हो चुका है। तो जीएसटी में कटौती या कमी कराने का कराने के लिए अगर जीएसटी काउंसिल तैयार होगी तो केंद्र सरकार के लिए एक बड़ा जटिल समस्या शुरू हो जाएगी। और इसीलिए हम मानते हैं कि वहाँ दिख रहा है हमें कि सरकार बड़े फिक्स में है, क्योंकि अगर मान लीजिए जीएसटी काउंसिल ने टैक्स में कटौती की तो राज्य सरकारें कहेंगी कि फिर उनको और ज़्यादा कंपेंसेशन की व्यवस्था की जाए। तो ऐसा नहीं लगता कि जीएसटी काउंसिल फिलहाल टैक्स में कोई बड़ी कटौती या कमी करेगी, ऐसी कमी जिससे कि आप कंज्यूमर कंजम्पशन में बड़ी बढ़ोतरी देखें। केंद्र सरकार को या तो फिर बड़ा नुकसान अपनी बैलेंस शीट पर हिट लेना पड़ेगा, तब जाकर ये चीज़ें सस्ती हो पाएंगी।
सर दूसरा सवाल वेद जी का है, वो कह रहे हैं कि कई कदम उठाने के बावजूद भारत मैन्युफैक्चरिंग हब क्यों नहीं बन पा रहा?
ये दिलचस्प सवाल है, हम इस पर काम कर रहे हैं, आप इंतज़ार करिए, शायद इसी महीने बजट से पहले हम भारत के मैन्युफैक् को मैन्युफैक्चरिंग हब बनाने के जो ताज़ा प्रयास हैं जो अभी तक हुए हैं हुए हैं पिछले पाँच छः महीनों में, उनका एक रिपोर्ट कार्ड आपके सामने लेकर आएंगे। तो हम समझने की कोशिश करेंगे कि हम भारत में मैन्युफैक्चरिंग को बढ़ाने, आमंत्रित करने में सरकार किस सीमा तक पहुंची और कहाँ-कहाँ अभी चीज़ें फंस गई हैं, इसे हम विस्तार से लेकर आएंगे। ये इस विषय पर इसी महीने हम इकोनॉमिकम के किसी एपिसोड में चर्चा करते हैं।
सर अब बात इनकम की, इनकम के खाने में क्या खास है?
इनकम के खाने में नया साल है, नया खास है। Money9 आपके लिए हेलो Money9 नाम की एक डेली हेल्पलाइन लेकर आया है। रोज ये हेल्पलाइन आती है और अब इसका एक कैलेंडर उपलब्ध है। आपके पास असंख्य सवाल हैं जो इकोनॉमिकम में आप पूछते हैं अर्थव्यवस्था पर, निवेश पर और मनी Money9 के तमाम अलग अलग शोज़ में पूछते हैं। अब हमने एक पूरी हेल्पलाइन बनाई है जिसका एक पूरा कैलेंडर आपके सामने आपके स्क्रीन पर है। आप हर रोज़ दिए हुए नंबर पर फ़ोन करके अपना सवाल छोड़ सकते हैं, हमारी टीम आपसे बात करेगी और जो बेस्ट एक्सपर्ट हैं इंश्योरेंस के, स्टॉक्स के, म्यूचुअल फंड्स के, फाइनेंशियल प्लानिंग के, उनसे हम आपके सवालों के सीधे जवाब लेकर आपको देंगे। और ये कार्यक्रम सोमवार से शुक्रवार तक प्रतिदिन Money9 के हेल्पलाइन के, के जरिए आप उस पर एक्सेस कर सकते हैं। उसका नाम हेलो Money9 है।
हेलो Money9, मेरा सवाल है और आप भी अपना सवाल अगर पूछना चाहते हैं तो स्टॉक से हो, बीमा से हो, म्यूचुअल फंड से हो, आपकी किसी भी फाइनेंशियल प्लानिंग से जुड़ी ज़रूरत से हो, आप अपना सवाल पूछ सकते हैं। रोज़ दोपहर दो से तीन Money9 के यूट्यूब चैनल पर आप आएँ, अपने सवाल पूछिए। लाइव भी जुड़ सकते हैं, अपना सवाल भेजिए, हमारी टीम आपको फ़ोन करेगी और आपके सवाल का जवाब एक्सपर्ट से दिलवाएगी। सवाल पूछने का तरीका आपकी स्क्रीन पर है, ये व्हाट्सएप नंबर है जिस पर आप अपना सवाल भेज सकते हैं, ईमेल आईडी है जिस पर आप अपना सवाल लिखकर भेज सकते हैं। अपने सवाल के साथ अपना नाम, अपने शहर का नाम, अपना मोबाइल नंबर लिखना ना भूलें, क्योंकि अगर आप मोबाइल नंबर नहीं लिखेंगे तो हम आपसे संपर्क कैसे साधेंगे। संपर्क साध के ही आपका सवाल समझेंगे और एक्सपर्ट से आपकी सीधी बात कराएंगे, सीधे आपको जवाब दिलवाएंगे। इस हेल्पलाइन का फ़ायदा ज़रूर उठाइए, ये आपकी इनकम को ज़रूर दुरुस्त करेगा, आपकी प्लानिंग को ज़रूर दुरुस्त करेगा। तो आज Economicom के इनकम की बात काफ़ी खास थी। सर अब झलक दिखाइए किस्सों के सिक्के।
किस्सों का सिक्का, आ, बजट का मौका है। इस बार हम आपको एक दिलचस्प किस्सा सुनाएंगे टैक्सेशन को लेकर। एक ऐसी किताब के बारे में बताएंगे जिसको डूम्सडे बुक कहा जाता था और उस डूम्सडे बुक से दुनिया में टैक्सेशन शुरू होता है। दुनिया में बहुत सारे लोग, अधिकांश लोग टैक्सेस पसंद नहीं करते हैं। टैक्सेस शुरू कैसे हुए दुनिया में? युद्ध, लूटपाट और, और फिरौती की रकम से क्या टैक्सेस की शुरुआत होती है? टैक्स के इतिहास का एक बेहद अनजाना किस्सा जो आपको बताएगा कि आखिर टैक्स लगाने की सूझ पहले राजाओं को और बाद में सरकारों को किसने दी। इस बार किस्सों के सिक्के में।
सर चलते चलते कोई खास किताब बताने वाले थे आप?
एक दिलचस्प नई किताब आई है एडवर्ड चांसलर की, जिसमें मैंने अभी पढ़ना शुरू किया, अभी मेरे पास कल आई है। उसका नाम है the price of time, real history of interest. ये माना जाता है कि ब्याज दरें कैपिटलिज्म का इतिहास हैं, पूंजीवाद का दुनिया में इतिहास है। ब्याज दरों को तय करने की प्रक्रिया, उनके जरिए ही दुनिया आगे बढ़ी है, मेसोपोटामियन सभ्यता के दौर से लेकर आज तक की। ये बड़ी दिलचस्प बड़ी किताब है, मोटी किताब है, जो ब्याज दरें, ब्याज दरें तय करने की प्रक्रिया और कर्ज की पूरी व्यवस्था का एक बेहद दिलचस्प किस्सा इतिहास के तौर पर बताती है। इस किताब को मैंने पढ़ना शुरू किया, अगर आप पढ़ना चाहें तो किताब अमेज़न पर उपलब्ध है, आप भी पढ़ सकते हैं। एडवर्ड चांसलर इसके राइटर हैं। इसके कुछ किस्से में लेकर आपके पास या तो किस्सों के सिक्के में या Economicom में ज़रूर आऊँगा और मैं तब हम जान पाएंगे कि आखिर ब्याज दरों की पूरी व्यवस्था दुनिया में कैसे शुरू होती है और कैसे चल रही है।
तो ये था हमारा आज का Economicom, सारे हिस्से आपके सामने खुल चुके हैं। अगला Economicom लेके फिर रविवार को आऊंगा अंशुमान जी के साथ। तब तक के लिए दीजिए इजाजत, नमस्कार।